नमस्कार दोस्तों में डॉक्टर सुप्रियोद अब सभी का फिर से एक बार बहुत-बहुत स्वागत है मेरा चैनल होमियोकेट टिप्स पे तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले है एक बहुत ही खास इंडियन होमेपतिक मेडिसिन के बारे में जिसका नाम है विथेनिय सिम्टम्स पर यूज में लेना है और एड़ एंड अप दे वीडियो हम लोग ये भी जानेंगे कि इस दवा को हम लोगों को किन-किन कंडिशन्स पर यूज में नहीं लेना है तो बने रहे हैं तक इस वीडियो के साथ पूरी जनकरी मिलने वाला है बट उससे पहले आप इसकी द्वाट से बना हुआ सब्ध है जिसमें अश्व का मतलब होता है घोड़ा और गंद का मतलब होता है स्मेल यानि वो मेडिसन जिसमें से की घोड़ा यासा स्मेल आती हो इसलिए सायथ अश्वगंदा कहा गया है या फिर आप इसे ऐसा भी कह सकते हो कि ये दवा आप अब बार अश्वगंदा मदर टिंचर दिखता कैसा है ये आप लोगों को दिखाना चाहूंगा दोस्तो मेरा हाथ पे जो आप देख रहे हो ये है अश्वगंदा मदर टिंचर जो की 30 ml की साइज में है ये विलमा श्वैबे की दवा है दोस्तो और इसी के साथ साथ मेरे प हो रहा हो या पून तलिंग में तनाव नहीं आ रहा हो तो इन सभी रीजन्स में यूज की जाती है दोस्तो अश्वगंदा मदर टिंचर को 20-20 बूंद करके दिन में तीन बार हापका पाने में मिला करें लिया जा तो बहुत अच्छा रेस्पांस देखने को मिल सकता है दो दोस्तो ये टेस्टोस्टेरन होर्मोन को भी बूस्ट कराती है जिस किसी भी पूरुष में दाड़ी से डेवलब नहीं हुआ है उमर 20-22 साल हो गया है मगर मुच्छा भी तक डेवलब नहीं हुआ है और सीमन बहुत कम डिस्चाज होता हो दियूरिंग इजाकुलेशन यान लोगों में मसल मास डेवलब नहीं हो रहा हो दिन पर दिन पतला दुबला होता जा रहा हो पेशेंट और खासकर अगर कोई क्रोनिक डिजीज होने का बाद अगर ऐसा होता हुआ दिख रहा है तो उस केस में अश्वगंदा मदर टिंचर का एक बहुत ही अच्छा रोल रहत है बॉडी का मसल मास को बढ़ाने के लिए दोस्तो और जो भी ब्रदर्स बॉडी बिल्डिंग करते है जिम जाते है तो उन लोगों सो भी में कहना चाहूंगा कि आप किसी दूसरे सप्लीमेंट को यूज करने के जगा अश्वगंदा मदर टिंचर को यूज करें अश्वगंदा मदर टिंचर को भी अपना इस्तमाल में जरूर रखे क्योंकि दोस्तो इस दवा का अंदर एक एंटी कैंसर पॉपर्टी भी मौझूद है दोस्तो अश्वगंदा मदर टिंचर हार्ट डिजिस के लिए भी यूज किया जाता है जो को स्ट्रोल लेवल है जो कई सारे महिला ऐसी है जो कि इस दवा को अपने डेली रूटीन बेसिस पर यूज कर रहा है और आप यकीन नहीं करोगी अगर आपको बच्चों में दिखने को मिलता है तो फिर दोस्तो आप अश्वगंदा पांच-पांच बून करके दिन में दो बार दे दीजिए तो फि दोस्तो अब बात करते है कि इस दवा को हमें कौन-कौन सी कंडिशन पर यूज नहीं करना चाहिए तो जो पहला कंडिशन है वह है प्रेगनेंसी और ब्रिस्ट फिडिंग यहां दोस्तो अगर आप प्रेगनेंट हो यह फिर आपका फिडिंग बेबी है तब फिर दोस्तो आपको उस टाइम दोरण इस दवा को आपको यूज नहीं करना चाहिए दोस्तो नेक्स जो कंडिशन है वह यह है कि जिन लोगों की ब्लड प्रेशर और ब्लड श्युगर नर्मली लो रहती है तो उन लोगों को भी दूस्तो यह दवा यूज नहीं करना चाहिए क्योंकि इसे यूज करने से ऐसा हो सकता है कि उस लेबल में और गिरावट आ सकती है। दोस्तो इसका अगला जो कंडिशन है वो यह है कि इस दवा को आप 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 इस दवा को यूज नहीं कर सकते हैं। दोस्तो और इसी के साथ दोस्तो अगर आपको थाइरोड है तब भी आपको यह दवा यूज नहीं करना चाहिए दोस्तो तो दोस्तो यह था एक शॉर्ट वीडियो अबर विथेन या सोमनी फेरा यानि अश्वगंदा अगर आपको इस टॉपिक से लेटेड मुझ से और अजर्ट यह दोस्तो अगर आपको यूज दोस्तो प्रॉपूर्ट यूज वांगर दोस्तो तोस्तो दोस्तो प्रॉब्ड इस बर्द्ट्ट